जय माता दी। SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। आज जो हम करेंगे PROFIT AND LOSS, लाभ और हानि के ऐसे सवाल जो हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैंने इसके ऊपर पहले भी दो वीडियो बनाई हुई हैं और उन वीडियो में मैंने बड़े अच्छे तरीके से बेसिक समझाया हुआ है और उन वीडियो का जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलो आइए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल हमारा ये रहा। तो पहला सवाल बोल रहा है कि John buy an scooter for rupees four thousand seven hundred and spend rupees eight hundred on its repair and if he sells the scooter for rupees five thousand eight hundred what is the gain percent. अब सीधा सीधा बोला गया है कि जॉन ने क्या किया, एक पुराना स्कूटर खरीदा। खरीदना क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस, जो भी मैं अपनी जेब से पैसा खर्च करता हूँ, है ना, क्लियर हो गया। तो स्कूटर जो खरीदा वो कितने का खरीदा, चार हज़ार सात सौ रुपये पे खरीदा और, और खर्च करता है और उसकी मरम्मत में आठ सौ रुपया, और उसकी जो मरम्मत कर देता तो आठ सौ रुपया मैं और खर्च कर देता हूँ। तो उस स्कूटर का जो क्रय मूल्य आएगा, उस स्कूटर का जो क्रय मूल्य आएगा, बोले तो कॉस्ट प्राइस, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ सीपी, कॉस्ट प्राइस आएगा वो कितना आएगा, तो वो आएगा दोस्तों four, four thousand seven hundred plus इतने का तो था ही स्कूटर और आठ सौ रुपया मैंने और खर्च किया। तो मतलब वो स्कूटर पर मैंने कितना पैसा खर्च किया, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया मैंने अपनी जेब से खर्च किया। कॉस्ट प्राइस क्या होता है दोस्तों, जो अपनी जेब से जितना भी पैसा खर्च करते हैं उसे ही कॉस्ट प्राइस या क्रय मूल्य बोला गया है। बड़ा ही बेसिक लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों। अब क्या, क्या किया दोस्तों, यदि वह स्कूटर को पाँच हज़ार आठ सौ रुपये में बेचता है, तो बेचना, बेचना क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य, तो उसे बेच दिए, विक्रय मूल्य आ गया, तो वो क्या आ गया दोस्तों, सेलिंग प्राइस आ गया। और उसे बेच दिए, कितने का बेच दिया, पाँच हज़ार आठ सौ रुपये में बेच दिए। कितने का बेच दिया, पाँच हज़ार आठ सौ रुपये में बेच दिया। समझ आया कि नहीं आया? अब हमसे क्या पूछ रहा है कि उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा। और सामने दिख रहा है कि पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की अगर मैं कोई चीज़ लेता हूँ, मतलब इतना मैंने अपनी जेब से खर्च किया और उसे बेच दिए पाँच हज़ार आठ सौ रुपये में बेच दिया, तो सामने सामने दिख रहा है कि मुझे तीन सौ रुपये का क्या हो गया दोस्तों, लाभ हो गया। समझ आया कि नहीं आया? अब ये जो लाभ है वो किस में पूछ रहा है, तो सामने लग रहा है वो किस में पूछ रहा है दोस्तों, प्रतिशत में पूछ रहा है। तो याद रखना जब भी किसी की प्रतिशत निकाली जाती है तो उसकी वैल्यू कहाँ लिखी जाती है दोस्तों, ऊपर। ये लाभ कौन डिसाइड करता है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कहाँ आ गया दोस्तों, नीचे, और गुणा कितना हो गया दोस्तों, सौ हो गया। समझ आया कि नहीं आया? अब देखो जीरो से जीरो काटा है ना, क्लियर हो गया। पाँच से काटा कितना आया ग्यारह, और पाँच से काटा कितना आया दोस्तों साठ, तो कितना आ गया दोस्तों साठ बटा कितना आ गया ग्यारह, और ग्यारह से भाग किए तो कितना होता है दोस्तों, ग्यारह पंजे कितना होता है पचपन, और कितने बचे दोस्तों पाँच बट नीचे आ गया ग्यारह, और कितना आ गया परसेंट आ गया। तो कितने परसेंट का लाभ हुआ दोस्तों, पाँच, पाँच बटा ग्यारह परसेंट का क्या हुआ दोस्तों, लाभ हुआ। तो सामने दिख रहा दोस्तों option A is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? मतलब ये सीधा सीधा ये बिल्कुल बेसिक लेवल का क्वेश्चन था, मैंने इसलिए इसको रखा कि आपका थोड़ा रिवाइज हो जाए। उसके बाद देखना कि आगे आगे जितने भी क्वेश्चन है दोस्तों बड़े अच्छे लेवल के मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ, पूरा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है the cost price, the cost price of the twenty article is same as the selling price of the X article.
मतलब मैंने 20 आर्टिकल खरीदे, कुछ भी 20 किताबें खरीदी, उसका जो कॉस्ट प्राइस आएगा, उसका जो खरीदा होगा वो एक्स आर्टिकल जितनी भी मैंने बुक बेची होगी उसका सेलिंग प्राइस के बराबर है। If the profit is 25% find the value of the X, तो एक्स आर्टिकल के हमें वैल्यू निकालनी है। मतलब हिंदी में हमें समझाने की कोशिश की गई है कि 20 लेखों की लागत मूल्य, मतलब 20 लेखों का जो लागत मूल्य, अब लागत मूल्य मुझे नहीं पता है, है ना, क्लियर हो गया। अब लागत मूल्य मुझे नहीं पता है और एक्स लेखों और जितने भी मैं लेख देता हूं उनके जो विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य है वो क्या दोस्तों समान है। यदि लाभ मेरा 25% हुआ। अब देखो ये क्वेश्चन ऐसा है कि ना मुझे लागत मूल्य पता है ना मुझे विक्रय मूल्य पता है, मतलब ना मुझे कॉस्ट प्राइस पता है ना ही मुझे सेलिंग प्राइस पता है, है ना, क्लियर हो गया। अब जैसे मैं मान लेता हूं कि मेरा जो आ, मतलब मैं यहाँ पर पैसे कांस्टेंट मान लेता हूँ। जैसे अब कांस्टेंट पैसे का समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे लागत मूल्य मान लेते हैं कि एक किताब मुझे पाँच रुपये की पड़ी होगी, मतलब 20 लेखों का लागत मूल्य बोलो तो एक, एक का जो लागत मूल्य होगा एक लेख का जो पाँच रुपये मान लेता हूँ। अगर मैंने पाँच रुपये मान लिया तो 20 लेखों का जो लागत मूल्य होगा वो कितना होगा दोस्तों, 100 होगा। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अब ये जो पैसे हैं, अब ये पैसे कह रहे हैं दोस्तों सेम रहे, ये पैसे कह रहे हैं दोस्तों कांस्टेंट रहे। तो अब मुझसे बोल रहा है कि मैं विक्रय मूल्य कितना रखूं, मैं विक्रय मूल्य कितना रखूं ताकि वो लागत मूल्य के 20 लेखों के बराबर हो जाए यदि लाभ 25% है। अब देखो लाभ मेरा 25% हुआ है और मैंने 100 रुपये अपनी जेब से खर्च किया और मैंने लाभ कमा लिया कितना, 25%। अगर मैंने 100 रुपये के अगर 20 लेख लिए हैं और 100 रुपये के अगर मैं 20 लेख दे देता हूं तो मुझे कोई लाभ होगा? नहीं होगा लाभ, ना हानि होगी ना लाभ होगा। अगर मैं 100 रुपये के अगर 22 लेख दे देता हूं तो नेचुरल है मुझे 2 लेखों की क्या होगी दोस्तों, हानि होगी, क्योंकि मुझे 2 लेख क्या देने पड़े, एक्स्ट्रा देने पड़े। अगर मैं 100 रुपये के अगर 20 लेखों से कम लेख देता हूं, 18 हो गए, 17 हो गए, 15 दे गए, नेचुरल है मुझे उतने लेखों का क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रॉफिट हो जाएगा। जैसे मैं 18 लेख देता हूं तो मुझे 2 लेखों का क्या हो जाएगा दोस्तों, लाभ हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो बस हमसे ये बोल रहा है कि मैंने 100 रुपये अपनी जेब से खर्च रख किया और 25% का लाभ कमाना है, तो 100 रुपये के अगर मैं 20 लेख ले रहा हूं तो 100 रुपये के मैं कितने लेख दूं ताकि मुझे 25% का लाभ हो। समझ आ गया कि नहीं आ गया? मतलब नेचुरल है मुझे 20 लेखों से क्या देना दोस्तों, कम लेख ही देने, तो ही मैं 25% का लाभ कमा सकता हूं। वो 15 हो सकते हैं, वो 16 हो सकते हैं, वो 25 हो सकते हैं, वो 18, देखो 25 तो वैसे कट गया, ये तो हानि हो जानी, तो हमारा आंसर क्या हो सकता है दोस्तों, 16 हो सकता है, 15 हो सकता है, 18 हो सकता है। समझ आया कि नहीं? मतलब मुझे ये एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो मुझे पता है मुझे किसके पीछे भागना है, मुझे क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के पीछे भागना, मतलब कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के पीछे भागना। तो बस जैसे क्वेश्चन बोले तो वैसे वैसे क्वेश्चन बोलता जाए, वैसे वैसे लिखते जाओ। 20 वस्तुओं का क्रय मूल्य, मुझे नहीं पता क्रय मूल्य कितना, मैंने सीपी मान लिया, वो बराबर है एक्स, एक्स आर्टिकल है, वो आर्टिकल भी मुझे नहीं पता है वो कितने हैं, क्लियर हो गया, वो कम हो सकते हैं, 20 लेखों से कम ही होंगे क्योंकि लाभ हुआ है। तो एक्स आर्टिकल किसके दोस्तों, विक्रय मूल्य, तो कुछ ना कुछ उसका विक्रय मूल्य ज़्यादा रखा होगा तो मैंने उसके उस पर, क्योंकि उनके जो पैसे हैं वो कांस्टेंट हो गए, सौ रुपये के हो गए दोस्तों, कांस्टेंट हो गए, ऐसे मैंने माना है, ऐसे समझाने के लिए आपको किया हुआ है। अब देखो कैसा सा क्वेश्चन आ जाए, सीधा सीधा क्वेश्चन आए तो सीधा सीधा लिख दे। अब यहाँ से आप सीपी और एसपी निकाल लीजिए, सीपी और एसपी निकाल लीजिए, क्लियर हुआ कि नहीं। तो ये एक्स कहाँ रहेगा दोस्तों ऊपर, ये एसपी कहाँ आ गया दोस्तों नीचे, तो ये बीस कहाँ चला जाएगा नीचे, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब देखो सामने सामने लग रहा है कि हमें तो एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, पर वैसे पता लग गया कि मैंने उस लेख की जो कीमत है वो कितने का बेचा, बीस रुपए में बेचा है। तो नेचुरल मैंने उसे कितने का खरीदा होगा, एक लेख को कितने का खरीदा वो निकाल लेता हूँ, मतलब एक्स निकाल लेता हूँ, उतने ही लेख मैंने दिए होंगे क्योंकि वो दोनों बराबर है, मतलब पैसे क्या दोस्तों कांस्टेंट है। तो अब हमें क्या दिया दोस्तों लाभ, बस यहीं से लाभ से क्लियर होएगा। लाभ कितना हुआ दोस्तों 25% हो। अब ये लाभ कौन डिसाइड करता है, हमेशा कॉस्ट प्राइस मतलब क्रय मूल्य डिसाइड करता है। तो मेरा लाभ अगर 100% होगा, मतलब सॉरी मेरा जो क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस 100% होगा, तो लाभ अगर मेरा 25% होगा तो मेरा जो एसपी मतलब मेरा जो विक्रय मूल्य होगा वो कितना होगा दोस्तों 125। एग्री करते हो? ये काटा मैंने इसकी रेशियो बनाई तो चार रुपये की चीज खरीदी थी मैंने, कितने के बेचा दोस्तों पांच रुपये में बेचा। समझ आया कि नहीं आया? मतलब क्या कि चार रुपये में चीज खरीदी थी, पांच रुपए में बेचा। तो सामने देख रहा है मैंने कितने का बेचा, यहां पर एग्जामर के मुताबिक करना पड़ेगा। अब एग्जामर ने तो बीस रुपए में बेचा, पर आपने कितने का बेचा दोस्तों पांच रुपए में बेचा। तो कंपैरिजन कर दो भाई, आपका तो पांच है, एग्जामर का कितना दोस्तों बीस, तो आपका तो एक है, एग्जामर का कितना आ जाएगा दोस्तों बीस बटा कितना आ जाएगा दोस्तों पांच, पांच से काटा कितना आया दोस्तों चार, तो आपका मेरा तो एक है, एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों चार। अब देखो मुझसे तो क्रय मूल्य पूछा हो तो क्रय मूल्य कितना दोस्तों चार, तो बस मेरा चार, एग्जामर का कितना हो गया चार चौके कितना होता है दोस्तों सोलह। तो मतलब मैंने उस आर्टिकल को एक, एक आर्टिकल को सोलह रुपए में खरीदा होगा, परंतु हमसे तो लेख पूछे तो एक्स की वैल्यू पूछी तो एक्स घूम फिर के यही आ गया, तो मतलब क्या मैंने सोलह लेख दिए होंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? देखो बीस लेख मैंने खरीदे, कितने का एक लेख मुझे कितने का पड़ा सोलह रुपए के पड़ा, तो इतने पैसे बन गए। फिर मैंने सोलह लेख दिए तो नेचुरल है वो एक लेख कितने का बेचा होगा बीस रुपए का, तो ये के दोनों के हो गए दोस्तों बराबर हो गए, तो मेरा आंसर क्या आ गया सोलह, मतलब मैंने सोलह लेख दिए तो मतलब ये क्वेश्चन ऐसे बन गया। समझ आ गया कि नहीं आ गया दोस्तों? तो option A is the right answer. इस, इस क्वेश्चन को थोड़ा समझना है, इसकी डिटेलिंग को थोड़ा आप समझोगे तो बड़े अच्छे तरीके से आप समझ पाओगे। तो अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if the selling price is double, मतलब यदि विक्रय मूल्य दुगना हो जाता है, हमारा जो सेलिंग प्राइस है वो दुगना हो जाता है, क्लियर हो गया। If the profit is triple, हमारा जो प्रॉफिट है वो ट्रिपल हो जाता है, एग्री करते हो कि नहीं करते? चलो ट्रिपल हो जाता है। What is the profit percentage, तो हमारा जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो कितना होगा। यदि विक्रय मूल्य दुगना हो जाता है तो लाभ अगर मेरा तिगुना हो जाता है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों। अब बोला कि मेरा जो सेलिंग प्राइस है, मेरा जो विक्रय मूल्य, तो मैं लिख देता हूँ भाई मेरा जो विक्रय मूल्य वो क्या हो जाता है दोस्तों, डबल हो जाता है। तो मान लेते एक रुपया था, डबल बोला तो फिर कितना हो गया मेरा, दो रुपये। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि लाभ, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ भाई लाभ, लाभ मेरा क्या बोला दोस्तों, प्रॉफिट, तो मेरा प्रॉफिट ट्रिपल हो जाता। तो पहले मेरा प्रॉफिट कितना हो रहा था, एक रुपये हो रहा था, अब मेरा जो प्रॉफिट है वो कितना हो रहा है दोस्तों, तीन रुपये हो रहा है। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब इस क्वेश्चन को मैं यार डायरेक्ट कर सकता हूँ, मैं इसको थोड़ा लंबे से भी बताता हूँ कि आप लंबे से कैसे कर सकते हो, और वैसे इसका देखकर ही मतलब आंसर कैसे आ सकता है वो भी आपको समझना है कि रेशियो के साथ आप मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो, रेशियो क्या रहती है दोस्तों, सेम रहती है। तो अब देखो अगर तो नेचुरल है कि इनका जो कॉस्ट प्राइस होगा, तो मैंने खरीदा होगा तो ये बेचा ना, तो ये तो लाभ कमा रहा हूं, तो उनका जो क्रय मूल्य होगा, इन दोनों का जो क्रय मूल्य होगा वो क्या होगा दोस्तों, सेम होगा कि नहीं होगा। इन दोनों का जो क्रय मूल्य होगा वो क्या होगा दोस्तों, सेम होगा कि नहीं होगा। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब देखो ये अच्छा लग रहा है आपको, देखो एक रुपया लाभ हुआ और एक रुपये में बचा, तो मतलब क्या मेरा जो क्रय मूल्य होगा वो जीरो होगा, वो गलत हो जाएगा ना दोस्तों। तो अगर मेरा लाभ थोड़ा, थोड़ा आप यहाँ सेंस लगा सकते हो कि एक रुपया लाभ हुआ तो आपने क्या करना है कि कॉस्ट प्राइस को एक रुपया मान लेना है। अगर एक रुपया मान लिया तो मेरा जो लाभ है वो कितना हो गया दोस्तों, एक रुपया हो गया, तो मेरा जो विक्रय मूल्य है वो कितना हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा। अगर ये दो हो गया तो दो से मल्टीप्लाई हुआ तो ये भी दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? तो ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, निगलेक्ट। अब मेरा अब आपने कंफर्म करना है, बस सिर्फ आपने कंफर्म करवाना है यहाँ पर, या कोई ऐसे तुक्का नहीं है कि आपने तुक्का मार दिया, यहाँ पर आपको सिर्फ कंफर्म करवाना है। ये आपकी जो प्रैक्टिस करोगे, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चनों की, तो ये, ये आ सकते हैं। तो दे, देखते हैं कि आपका नीचे वाला कंफर्म हुआ कि नहीं हुआ। आपका यहाँ पर कॉस्ट प्राइस कितना बना, एक रुपया बना, लाभ कितना हुआ, तीन रुपये हुआ, तो आपका विक्रय मूल्य कितना आ गया, चार हो गया। तो सामने दिख रहा है मैंने इसको क्या करवा दिया दोस्तों, कंफर्म करवा दिया। तो ये आपको ये प्रैक्टिस से ही आएगा कि कैसे इनको कंफर्म करवाना है, कि रेशियो में मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो, रेशियो क्या रहती है, सेम रहती है। तो आपको क्या पूछ रहा है what is the profit percent, profit कितना होता है। नेचुरल है, एक रुपये की चीज कितने की बेच रहा हूँ दोस्तों, दो रुपये की बेच रहा हूँ। तो हमसे ये स्टार्टिंग क्या पूछा कितना लाभ हुआ, तो सामने दिख रहा है मुझे कितने का लाभ हुआ दोस्तों, ये क्या आ गया सीपी, ये क्या आ गया दोस्तों एसपी। तो एक रुपये की चीज है वो मैंने कितने की बेची, मतलब सॉरी एक रुपये क्या हुआ दोस्तों लाभ हुआ। ये लाभ किसमें पूछ रहा है, प्रतिशत में। जब भी किसी की प्रतिशत निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है, ऊपर क्रय मूल्य का आएगा, नीचे गुणा कितना आ गया सौ आ गया, और एक एक कितना आता है सौ परसेंट। तो मेरा जो लाभ हुआ वो कितना हुआ दोस्तों, सौ परसेंट हुआ। तो option D is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? नहीं तो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा वैसे समझा देता हूँ कि किसी को समझ नहीं आया होगा, क्योंकि यहाँ आपको लगा होगा ऐसे तुक्का मार दिया, तो परंतु इसको थोड़ा मैं डिटेलिंग में समझाता हूँ, जैसे अब समझना इस क्वेश्चन को।
अब देखो मैंने मान लिया कि मेरा जो कॉस्ट प्राइस है, क्रय मूल्य है, वो एक्स है। देखो इसको समझना अभी, मेरा क्रय मूल्य कितना दोस्तों एक्स है, आपने समझना है, ठीक है। अब बोला कि मेरा जो सेलिंग प्राइस है वो दुगना हो जाता है, मेरा जो सेलिंग प्राइस है वो कितना हो जाता है दोस्तों, दुगना हो जाता है। तो क्लियर हो गया। तो मैं अपना सेलिंग प्राइस कितना मान लेता हूँ दोस्तों, मैं अपना सेलिंग प्राइस मान लेता हूँ, स्टार्टिंग का जो सेलिंग प्राइस है मतलब विक्रय मूल्य है वो एक्स मान लेता हूँ। क्लियर हो गया, कितना मान लिया, सॉरी वाई मान लेता हूँ, इसको क्या मान लेता हूँ, वाई मान लेता हूँ। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब अब मुझे पता है कि अगर इसका जो लाभ होता वो लाभ कितना होता, तो नेचुरल सेलिंग प्राइस क्या है मेरा ज़्यादा, तो y माइनस क्या हो जाता दोस्तों, x हो जाता, तो मेरा क्या आ जाता दोस्तों, लाभ आ जाता। क्लियर हो जाएगा, हो गया दोस्तों। मतलब मैंने एक्स रुपये में खरीदा और वाई रुपये में बेच रहा हूँ, तो मेरा बेचना क्या होता है दोस्तों, लाभ कमा रहा हूँ, तो मतलब वाई मेरा क्या होगा ज़्यादा, तो वाई माइनस कितना हो गया, एक्स हो गया। क्लियर हो गया। अब आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि मेरा जो कॉस्ट प्राइस है वो तो सेम ही रहा, उसका जिक्र नहीं किया, वो कह रहा दोस्तों सेम। अब मेरा जो सेलिंग प्राइस है, मेरा जो सेलिंग प्राइस है वो क्या हो गया दोस्तों, दुगना हो गया। मेरा जो सेलिंग प्राइस है वो कितना हो गया दोस्तों, दुगना हो गया। दुगना हो गया तो कितना बन गया, टू वाई। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? तो मेरा जो यहाँ पर जो लाभ आएगा वो कितना आएगा दोस्तों, तो टू वाई माइनस कितना आएगा दोस्तों, एक्स आएगा। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब क्वेश्चन बोल रहा है कि हमारा जो लाभ है, हमारा जो ये इसका ये पहले जितना लाभ आ रहा था, अब जो लाभ आएगा वो ट्रिपल होगा। वो क्या होगा दोस्तों, ट्रिपल होगा। तो मतलब रेशियो बना सकते हैं ना हम यहाँ पर, मतलब पहले मेरा जो लाभ आ रहा था वो एक रुपया था, अब जो लाभ आ रहा है टू वाई माइनस एक्स, अब जो लाभ आ रहा है वो कितना हो गया दोस्तों, ट्रिपल हो गया। तो मैंने लिख दिया भाई ट्रिपल, मैंने रेशियो बना दी क्योंकि ट्रिपल रेशियो में। अब ये थ्री किससे कहाँ मल्टीप्लाई हो गया, ऊपर, और ये कहाँ चला गया ऊपर, तो ऊपर मल्टीप्लाई हुआ तो थ्री अपॉन वाई माइनस कितना आ गया एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया दोस्तों, टू वाई माइनस कितना हो गया दोस्तों, एक्स हो गया। तो इसको मैंने लिखा तो कितना हो गया दोस्तों, थ्री वाई माइनस कितना, थ्री से भी मल्टीप्लाई, थ्री से भी multiply, three x is equal to, ये सारा दोस्तों प्रैक्टिस का ही खेल है, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए अच्छा है। तो आप देखो थ्री वाई इधर है तो वाई इधर है, तो इस तरफ आ गया तो कितना हो गया दोस्तों, थ्री वाई माइनस टू कितना होता है वन, तो वाई आ गया, ये माइनस का उस तरफ चला गया तो क्या हो गया प्लस का, तो प्लस माइनस कितना होता है माइनस, तो कितना बन गया दोस्तों टू एक्स बन गए। अब ये वाई इधर रहा तो एक्स कहाँ आ गया नीचे, ये टू कहाँ रहा दोस्तों ऊपर, तो वन कहाँ आ गया दोस्तों नीचे, ये वाई कहाँ यहीं रहा तो एक्स कहाँ आ गया नीचे, टू इधर ही रहा, यहाँ कुछ नहीं है तो क्या दोस्तों वन है, तो टू अपॉन वन आ गया। तो मतलब मेरा एक्स कितना आ गया, एक रुपये आ गया। तो मैंने गेस कर गया, हाँ मैं स्टार्टिंग में एक रुपये आ गया, और मेरा जो वाई है वो कितना आ गया दोस्तों, दो रुपये आ गया। तो सामने दिख रहा है मुझे अब लाभ कितना हो रहा है दोस्तों, एक रुपये का लाभ हो रहा है। तो एक रुपये का लाभ हो रहा है किससे हो रहा है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस से, गुणा कितना आ गया सौ, तो मुझे जो लाभ हो रहा है वो कितना हो रहा है दोस्तों, सौ परसेंट क्या हो रहा है दोस्तों, लाभ हो रहा है। समझ आया कि नहीं आया? मैं आशा करता हूँ कि अब आपको थोड़ा बेसिक आपको क्लियर हो गया होगा। अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a vendor bought bananas at six for a rupees, मतलब एक वेंडर है वो एक रुपए के छः केले खरीदे, एक रुपए के छः केले खरीदे, कोई बात नहीं खरीद लिए उसने। अब बोल रहा है कि how many for a rupees, मतलब एक रुपए के मस्ट ही सेल, अब एक रुपए के वो कितने केले दे टू गेन ट्वेंटी परसेंट, उसका जो लाभ है वो बीस परसेंट हो जाए। मतलब क्या बीस परसेंट हासिल करने के लिए, लाभ हासिल करने, बीस परसेंट लाभ हासिल करने के लिए उन्हें एक रुपए में कितने केले बेचने चाहिए। तो नेचुरल है वो एक रुपए के छह केले नहीं देगा, अब वो एक रुपए के पांच दे सकता है, चार दे सकता है, तीन दे सकता है, है ना। अगर वो छह केले देगा तो उसको कोई लाभ नहीं होगा एक रुपए के, क्योंकि उसने एक रुपए के छह खरीदे हैं। तो नेचुरल है एक रुपए के अगर वो पांच लेगा या तो एक रुपए के तीन बेचेगा या तो एक रुपए के चार, चार बेचेगा तो ही उसे बीस परसेंट का लाभ होगा। समझ आया कि नहीं आया? अब देखो, अब मुझे पता है कि मुझे तो भाई लाभ लूब निकालना हो तो कॉस्ट प्राइस से ही गेम घूमती है, तो कॉस्ट प्राइस मतलब मेरा जो क्रय मूल्य आ गया। अब मुझे पता है जो टोटल पैसे होते हैं वो हमेशा ऊपर लिखे जाते हैं, मतलब क्या मैंने ऊपर लिख दिया, तो एक रुपये के कितने बनानास लिए मैंने, छः, तो मैंने लिख दिया भाई छः, मतलब एक बनाना की कीमत आ गई। एक रुपये के छः बनाना लिए तो एक बटा छः लिखूंगा तो एक बनाना की कीमत आ जाएगी। अगर मैं एक बनाना का लाभ निकालूं या तो मैं सौ बनाना का लाभ निकालूं, वो दोनों ही क्या होते हैं परसेंटेज में सेम होते हैं। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब बोला कि बेचा, अब इसको बेचा कितने का बेचा दोस्तों, लाभ पर बेचा। कितने लाभ पर बेचा दोस्तों, बीस परसेंट लाभ पर बेचा। तो सामने बोल रहा है बीस परसेंट लाभ पे बेचा। तो हमारा जो विक्रय मूल्य है, हमारा जो विक्रय मूल्य पूछ रहा है, सेलिंग प्राइस पूछ रहा है, वो ऐसे पूछ रहा है कि एक रुपये के वो कितने केले देगा, एक रुपये के वो कितने केले देगा। ठीक है, क्लियर हो गया है ना, ये हमसे पूछ रहा है, क्लियर हो गया। अब देखो परसेंटेज आ गई तो आपने सोचना भी कैसे क्वेश्चन दोस्तों, परसेंटेज में ही सोचना है। आपका लाभ कितना हो गया दोस्तों, बीस परसेंट हो गया। तो मुझे बताइए लाभ कौन डिसाइड करता है, कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितना आ गया दोस्तों, हंड्रेड परसेंट। एग्री करते हो? अगर बीस परसेंट का लाभ हुआ है तो मतलब मेरे मुताबिक उस वस्तु को कितने का बेचा होगा, एक सौ बीस परसेंट का बेचा होगा, है ना। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? आप इसकी रेशियो भी बना सकते हो, नहीं तो आप कंपैरिजन भी कर सकते हो। तो सामने दिख रहा भाई मेरा तो सौ परसेंट है, एग्जामर का कितना दोस्तों वन बाय सिक्स है। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? बस कंपैरिजन हो गया तो बस लिखो भाई मेरा तो सौ परसेंट है, एग्जामर का कितना वन बाय सिक्स है। तो भाई एक परसेंट की वैल्यू निकालो, भाई मेरा तो एक परसेंट है, एग्जामर का सिक्स अपॉन कितना आ गया दोस्तों हंड्रेड, हंड्रेड कहाँ चले गया नीचे। अब मेरे से तो एक सौ बीस परसेंट के बेच रहे हो भाई, मेरा तो एक सौ बीस परसेंट है, एग्जामर का कितना आ जाएगा दोस्तों एक सौ बीस से मल्टीप्लाई किए तो एक सौ बीस का आ जाएगा ऊपर, तो छह मल्टीप्लाई हुए कितना आ गया सौ आ गया। देखो छह से काटा कितना है दोस्तों बीस आ गया, और जीरो से जीरो काटी, दो से काटा कितना है पाँच। तो सामने देख रहे हैं एग्जामर के मुताबिक एक रुपये का आ गया ऊपर, तो एक रुपये के कितने दिए होंगे दोस्तों उसने केले पाँच केले दिए होंगे। तो मेरा आंसर कितना आ गया दोस्तों फाइव आ गया। तो option A is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? अगर हमसे पूछा होता कि दस रुपए के वो कितने केले देगा, तो हमेशा क्वेश्चन ऐसे करना, ठीक है, अगर 10 पूछ लिया तो ऊपर 10 से मल्टीप्लाई करो, नीचे भी 10 से मल्टीप्लाई करो तो 10 रुपए के वो 50 देगा। समझ आया कि नहीं आया? अगर आपसे पूछ लिया होता कि 9 रुपए के वो कितने केले देता, तो मैं 9 से मल्टीप्लाई करता, इसको 9 से मल्टीप्लाई कर देता तो कितना आ जाता दोस्तों, 45 आ जाता। समझ आया कि 9 रुपए के कितने देगा, 45। तो आपने ऐसे थोड़ा डिटेलिंग में थोड़ा समझना है। तो अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। मैं आशा करता हूं कि आपको समझ आ रहा होगा। अभी क्वेश्चन अगला बोल रहा है कि the percentage profit earn by selling an item for rupees 1920 is equal to the percentage loss includes by the selling the same item for rupees 1280 at what price should the item should, uh, be sorry be sold to make 25%। अब देखो मैं थोड़ा आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ इंग्लिश में बोल के, मतलब इसको थोड़ा समझते हैं। देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर मैं एक हज़ार नौ सौ एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये में एक आइटम बेचकर अर्जित लाभ का प्रतिशत, मतलब, मतलब एक, मतलब एक चीज़ है उसे वो बेचता है एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये में बेचता है, क्लियर हो गया। उसका जो लाभ प्रतिशत, उसका जो लाभ प्रतिशत, उसका जो लाभ होता है, क्लियर हो गया, उसका जो लाभ होता है, अगर मैं एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में एक ही आइटम को बेचकर, अगर उसी चीज़ को अगर मैं एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में बेचूं तो बेचूं तो उसके किए गए प्रतिशत नुकसान और उसके प्रति उसका जब मैं एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में बेचता हूँ उसका जो नुकसान होता है वो दोनों क्या दोस्तों बराबर है। समझ आया कि नहीं आया? अब देखो इसको थोड़ा मैं लिख कर आपको समझाना चाहूँगा। मतलब किसी वस्तु को अगर वस्तु बेचना क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य, उस वस्तु को अगर मैं एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये में बेचूं, अगर बेचता हूं तो मुझे क्या होता है दोस्तों, लाभ होता है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ मुझे क्या होता है दोस्तों, लाभ होता है। तो नेचुरल उसे मैंने खरीदा भी होगा तो वो क्या होगा दोस्तों, क्रय मूल्य। एग्री करते हो कि नहीं करते हो, मतलब कॉस्ट प्राइस होगा। तो अगर मैं उस वस्तु को, अगर मैं उस वस्तु को बेचूं, फिर से क्या बात की दोस्तों, बेचूं, कितने का बेचूं, एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में बेचूं तो मुझे क्या होता है दोस्तों, हानि होती है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अगर मैं एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये में बेचूं तो मुझे लाभ होता है। नेचुरल मैंने किसी चीज़ से खरीदा होगा उसे पंद्रह सौ का, सोलह सौ का, अठारह सौ का, उन्नीस सौ का, जितने का मैंने खरीदा होगा, अगर उसे मैं एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में बेचूं तो मुझे क्या होती है दोस्तों, हानि होती है। तो हमसे क्या पूछ रहा है कि पच्चीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए, अगर पच्चीस परसेंट का मुझे लाभ कमाना है तो उस वस्तु को किस मूल्य पर बेच, अगर मुझे पच्चीस परसेंट का लाभ कमाना है तो नेचुरल उसे मैं किसी न किसी मतलब रुपये में बेचूंगा। अगर ये पच्चीस परसेंट का लाभ कमाना तो मुझे क्या पता होना चाहिए, कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए। अगर मुझे क्रय मूल्य पता लग जाएगा और पच्चीस परसेंट का लाभ कमाना तो नेचुरल उसे मैं अपना सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य आसानी से निकाल सकता हूं। अब देखो अब देखते हैं, आप थोड़ा समझते हैं। देखो अब मुझे पता है, इसको थोड़ा मैं डिटेल में समझाता हूँ, ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो डायरेक्ट कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। देखो एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये में इस वस्तु को बेचा और इस वस्तु को कितने का बेचा, एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये में बेचा। तो जैसे मैं यहाँ बेचता हूँ तो मुझे हानि हो जाती है, यहाँ बेचता हूँ तो मुझे लाभ हो जाता है। तो मुझे तो कॉस्ट प्राइस निकाला, मतलब कॉस्ट प्राइस क्या होगा, एक हज़ार दो सौ अस्सी और एक हज़ार नौ सौ बीस के बीच में ही घूम रहा होगा। पंद्रह सौ हो सकता है, सोलह सौ हो सकता है, सतारह सौ हो सकता है, सोलह सौ पचास हो सकता है, पंद्रह सौ पचास हो सकता है ना, जो मर्जी हो सकता है। परंतु हमें एक क्वेश्चन बोला हुआ है, यहाँ पर जो हानि है और यहाँ पर जो लाभ है दोनों क्या दोस्तों बराबर है। ये देखो, ये देखो बराबर है, इंग्लिश में यहाँ लिखा होगा इक्वल है, is equal. देखो इक्वल की बात कर रहा है तो दोनों क्या हानि और जो लाभ, और हानि और लाभ को कौन डिसाइड करता दोस्तों, कॉस्ट प्राइस ही डिसाइड करता। तो उनकी जो परसेंटेज होगी वो भी क्या होगी दोस्तों, सेम होगी, है ना, क्लियर हो गया। तो लाभ और हानि क्या है दोस्तों, सेम है। तो यहाँ पर इसको थोड़ा लंबे से बताता हूँ पहले कि मैंने लाभ और हानि मतलब कॉस्ट प्राइस को मान लिया एक्स, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब नेचुरल है, मुझे हानि हुई है तो मेरा जो कॉस्ट प्राइस होगा वो ज़्यादा होगा ना, सेलिंग प्राइस क्या होगा, कम होगा। तो मेरी जो हानि होगी वो क्या होगी दोस्तों, एक्स माइनस कितने हो जाएगी, बारह सौ अस्सी, एग्री करते हो, बराबर है किसके, लाभ, लाभ है तो नेचुरल है एक हज़ार नौ सौ बीस क्या होगा मेरा ज़्यादा होगा, और मेरा जो कॉस्ट प्राइस है एक्स है वो क्या होगा दोस्तों, कम होगा। तो बस ये माइनस का इस तरफ चला गया तो क्या होगा दोस्तों, प्लस का, और ये माइनस का तो उस तरफ चला गया क्या होगा दोस्तों, प्लस का। तो एक हज़ार दो सौ बीस प्लस कितना हो गया, एक हज़ार दो सौ हो गया। तो एक्स एक्स क्या होता है दोस्तों, टू एक्स, मैंने मान लिया टू एक्स आ गए, और दोनों को प्लस किए कितना आ गया, जीरो दस एक दस बारह एक, कितना आ गया दोस्तों, बत्तीस सौ आ गया। और एक्स किसका टू कहाँ चला गया दोस्तों, मल्टीप्लाई में हो तो वो चीज़ कहाँ चली जाती है, डिवाइड में दो से काटा कितना है सोलह सौ। तो मतलब मेरा जो कॉस्ट प्राइस आ गया वो कितना आ गया दोस्तों, सोलह सौ आ गया। समझ आया कि नहीं आया? तो मतलब ये क्वेश्चन आपको कभी भी ऐसा आ जाए जहां पर आपको ऐसा लग रहा है ये सिचुएशन बन रही है, तो इन दोनों को प्लस करो, इन दोनों को प्लस करो और टू से क्या कर दो दोस्तों, डिवाइड कर दो, इन दोनों को प्लस करो, टू से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, सीधा ही आपका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। समझ आया कि नहीं आया? अब बोल रहा है ये हमारा आ गया कॉस्ट प्राइस, मतलब क्रय मूल्य आ गया। अब इस वस्तु को बेचना है पच्चीस परसेंट लाभ पर, है ना, पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचना है, तो नेचुरल है उसे मैंने कितने का खरीदा होगा, सौ परसेंट का खरीदा होगा, और कितने का बेचना उसे एक सौ पच्चीस परसेंट में बेचना है। तो अब मुझे तो ये तो मेरे मुताबिक है, एग्जामर के मुताबिक कितना दोस्तों सोलह सौ है, तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। देखो सौ परसेंट की वैल्यू अगर सोलह सौ है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों, सोलह। देखो अब आप डायरेक्ट कर सकते हो सोलह। अब एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है तो मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा, एक सौ पच्चीस से क्या कर दूंगा दोस्तों, मल्टीप्लाई कर दूंगा। सोलह पंजे कितना होते हैं अस्सी, आठ, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस में आठ डाले कितना चालीस, चार कितने होते हैं सोलह के सोलह, चार डाले कितना होते हैं बीस। तो उस वस्तु को मैं कितने के बेचूंगा, दो हज़ार रुपये में बेचूंगा। तो मतलब मेरा जो आंसर आ गया वो आ गया option C is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना है।
और डायरेक्ट कैसे करना है, मैंने बताया कि कभी भी ऐसा आ जाए हानि और लाभ बराबर ऐसे कॉस्ट प्राइस निकालना, तो आपने चुपचाप इन दोनों को क्या करना दोस्तों, ये सारा खेल दोस्तों प्रैक्टिस का, आप जितनी प्रैक्टिस करोगे वो टू से डिवाइड कर दिया और जैसे टू से डिवाइड किया कितना आ गया सोलह सौ मेरा कॉस्ट प्राइस आ गया। तो ये सारा आप प्रैक्टिस करोगे, थोड़ा लंबे से भी करोगे, कोई टेंशन नहीं है। अगर आपको शॉर्ट ट्रिक भी सीखनी है तो भी आपको अपना बेसिक क्लियर करना पड़ेगा। जब तक आपका बेसिक क्लियर नहीं होगा तब तक आप क्वेश्चन आसानी से क्रैक नहीं कर सकते हैं। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि some item were brought at six for rupees five and sold five item item for rupees six, what is the gain percent. मतलब कुछ वस्तुओं पाँच रुपए में छह वस्तुओं को खरीदा और पांच वस्तुओं को छह रुपए में बेच दिए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो नेचुरल मुझे लाभ निकालना तो कॉस्ट प्राइस और मतलब किसके बीच के घूम गेम घूमेगी दोस्तों, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस मतलब बिक्री मूल्य के बीच में ही गेम आएगी। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि पांच रुपए में छह वस्तुएं खरीदी तो पैसे कहाँ लिखे जाते हैं दोस्तों, हमेशा ऊपर। पांच रुपए की कितने वस्तुएं ली, छह, तो एक वस्तु का दाम आ गया। बेच दिया, कोई टेंशन नहीं, बेच दिया कितने, छह रुपए की पांच वस्तुएं, तो पैसे कहाँ लिखे जाते हैं हमेशा ऊपर, तो छह रुपए की कितनी वस्तु दे दी, पांच दे दी। समझ आया कि नहीं है। अब आपको बताना है कि लाभ और हानि क्या है। तो अब देखो लाभ और हानि बताना तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो जा रही, तो इसको ना क्या करो आप रेशियो में कन्वर्ट कर लो। नीचे वाला खत्म करना तो आप इन दोनों का आपने रेशियो चैप्टर मेरा पढ़ा होगा कि एक सूत्र में कैसे बांधते हैं, तो इन दोनों का क्या ले लो, एलसीएम ले लो, तो पांच इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, नीचे वाला क्या कहता है सिक्स इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारा जो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, पाँच पाँच कितना आ जाएगा पच्चीस, और छः इससे मल्टीप्लाई हो गया कितना हो गया छत्तीस, और नीचे आपने वो नहीं लिखना दोस्तों, इकट्ठा आपने एलसीएम लेकर नहीं, नहीं लिखना है, परंतु इनका क्या लेना आपने दोस्तों सीधा सीधा एलसीएम लेना, छः और पाँच लीजिए। अब ये दोनों क्या दोस्तों ये अलग अलग है तो नेचुरल है, ये पाँच इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये छः इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। समझ आया कि नहीं आया। अब देखो मतलब एक वस्तु वो पच्चीस रुपए की थी और कितने की बेची, छत्तीस रुपए में बेची, तो सामने दिख रहा है मुझे क्या हो रहा है दोस्तों, लाभ हो रहा है। और एक वस्तु के ऊपर निकालूं या सौ वस्तुओं के ऊपर निकालूं, उनका जो प्रतिशत होता है वो हमेशा क्या होता है दोस्तों, सेम ही होता है। तो लाभ कितना हुआ दोस्तों मुझे, तो सामने दिख रहा है मुझे लाभ हुआ ग्यारह रुपये का, क्या हुआ दोस्तों, लाभ हुआ। सामने दिख रहा है ग्यारह रुपये का क्या हुआ दोस्तों, लाभ हुआ। अब ये लाभ किसमें पूछ रहा है दोस्तों, परसेंटेज में पूछ रहा है। तो जब भी किसी की परसेंटेज निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है ऊपर। लाभ कौन डिसाइड करता है, कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस आ गया नीचे और गुणा कितना आ गया दोस्तों, सौ आ गया। पच्चीस से काटा कितना है चार, चार चौके चार ग्यारह कितना होता है चौंतालीस। तो मुझे जो लाभ हुआ वो कितने परसेंट का हुआ दोस्तों, चौंतालीस परसेंट का हुआ। तो मेरा जो आंसर आ गया option C is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि सौ oranges were brought at rate for rupees three hundred fifty, मतलब मैंने सौ, तीन सौ पचास रुपये की दर से सौ संतरे खरीदे। क्लियर हो गया, मैंने साढ़े तीन सौ रुपये दिए और सौ संतरे खरीद लिए। And sold at for rupees forty eight पर दर्जन, और मैंने फोर्टी एट रुपये पर दर्जन के हिसाब से क्या मतलब बेचना शुरू कर दिए। क्लियर हो गया। अब बोल रहा है कि what is the percentage of profit और लॉस, मुझे लाभ हुआ कि हानि हुई। तो अब थोड़ा समझते हैं। अब देखो मुझे पता गेम कहाँ घूमेगी, लाभ और हानि आ रही है तो दोस्तों कॉस्ट प्राइस और क्या दोस्तों सेलिंग प्राइस। एग्री करते हो कि नहीं करते हो?
ठीक है। अब देखो सौ रुपये के मतलब साढ़े तीन सौ रुपये खर्च किए तो साढ़े तीन सौ रुपये कहाँ लिखूंगा दोस्तों, ऊपर पैसे कहाँ लिखे जाते हैं ऊपर, तो साढ़े तीन सौ रुपये के कितने संतरे लिए मैंने, सौ, तो मैंने लिख दी सौ, एग्री करते हो। और मैंने अड़तालीस रुपये प्रति दर्जन, दर्जन में कितना होता है बारह, तो अड़तालीस रुपये में कितने बेचे दोस्तों, बारह, तो मैंने लिख दिया भाई अड़तालीस बटा कितना आ गया बारह। समझ आया कि नहीं आया? तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल जाए तो बस आपने सीधा ही सीधा ऐसे डायरेक्ट लिख देना है। तो बस अब देखो एक संतरे का दाम जीरो, पाँच से काटा कितना है सात, पाँच से काटा कितना है दो, तो कितना आ गया सात बटा कितना आ गया दो। तो एक संतरा मुझे कितने का पड़ा, इसको काट देता हूँ और काट लो। देखो एक संतरा जो मुझे पड़ा है वो तीन पॉइंट पाँच का पड़ा है, क्लियर हो गया। बारह से काटा कितना है चार, मतलब उस एक संतरे को मैंने जो बेचा है वो चार रुपये में बेचा, समझ आया कि नहीं आया? तो सामने दिख रहा है मुझे लाभ हो रहा है, कितने का लाभ हो रहा है दोस्तों, जीरो पॉइंट फाइव का क्या हो रहा है दोस्तों, लाभ हो रहा है, समझ आया कि नहीं आया? तो इतने का लाभ हो रहा है, तो ये किसमें पूछा, प्रतिशत में, तो जब भी किसी के प्रतिशत निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है ऊपर, और लाभ कौन डिसाइड करता है, कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कहाँ आ गया नीचे, और गुणा कितना आ गया दोस्तों सौ आ गया, समझ आया कि नहीं आया? देखो पॉइंट से पॉइंट काटा, पाँच से ही काटा कितना है सात, तो कितना आ गया एक, सौ बटा कितना आ गया सात, और सौ तो कितने तो चौदह सत्ते कितना होता है अठानवे, और बचे कितने दो, दो कहाँ आ गया ऊपर, तो सात आ गया, तो कितने का लाभ हुआ दोस्तों चौदह दो बटा सात का क्या हुआ दोस्तों परसेंट क्या हुआ दोस्तों प्रॉफिट हुआ, लाभ हुआ, मतलब क्या option B is the right answer, समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे करेक्ट करना है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a shopkeeper sell his good at cost price but use the weight of 800 gram instead of kilogram weight, what is the profit percent. अब देखो क्वेश्चन बड़ा आसान है। देखो अब क्या किया कि उसने जितने, अगर बीस रुपए की चीनी ही मान लेते, बीस रुपए की चीनी थी, उसने उस, अ, मतलब बीस रुपए की चीनी थी, तो दुकानदार ने बीस रुपए की ही चीनी मुझे दे दी, तो उसे कोई लाभ नहीं होगा, क्लियर हो गया ना, उसे कोई लाभ होगा ना उसे क्या होगा दोस्तों, हानि होगी। परंतु उसने थोड़ी चालाकी खेल दी। चालाकी क्या खेली उसने कि मुझे क्या देना था, एक हज़ार ग्राम देना था, मतलब एक किलो देना था, एक हज़ार ग्राम देना था, परंतु उसने क्या कर दिया, मुझे कितना दिया दोस्तों, आठ सौ ग्राम ही दिया। समझ आया कि नहीं आया? मतलब क्या कि उसने मुझे एक हज़ार ग्राम देना था, परंतु उसने मुझे कितना दिया, कितने, एक किलो की बजाय कितना दिया, आठ सौ ग्राम ही दिया। तो नेचुरल वो लाभ तो कमा गया ना, दो सौ ग्राम का लाभ कमा गया। कितने का कमा गया दोस्तों, दो सौ ग्राम का लाभ कमा गया। वो दो सौ ग्राम चीनी उसके पास एक्स्ट्रा बेचेगी, बच गई होगी, वो दो सौ ग्राम चीनी किसी को भी बेच सकता है, वहां से क्या कमा सकता है दोस्तों, वो प्रॉफिट कमा सकता है। तो हमसे पूछ रहा है कितने प्रतिशत प्रॉफिट कमाया। अब मुझे पता है लाभ और हानि कौन डिसाइड करता है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस डिसाइड करता, समझ आया कि नहीं आया। परंतु ये एक हज़ार और एक हज़ार ग्राम आया, ये आठ सौ ग्राम है, ये क्या है, ये दोस्तों आपकी आई कंजम्पशन।
ये क्या आती है दोस्तों? कंजम्पशन। हिंदी में बात की जाए खपत, अगर एक हज़ार की खपत हो रही थी उसकी जगह उसने आठ हज़ार की खपत दी तो नेचुरल उसने दो सौ ग्राम की जो चीनी की जो खपत है वो क्या कमाया दोस्तों? लाभ कमाया। परंतु खपत से मैं तो लाभ और हानि निकाल सकता, वो किससे निकाल सकता हूँ? हमेशा प्राइस से ही निकाल सकता हूँ। याद रखना, वो किससे निकाल सकता है दोस्तों? प्राइस से निकाल सकता है। याद रखना जब भी आपके जो पैसे हैं वो कॉन्स्टेंट और बराबर है, देखो पैसे क्या है दोस्तों बराबर है, तो आपकी जो खपत होती है वो उल्टी होती है किसके दोस्तों? प्राइस के उल्टी होती है। तो बस उल्टा लिख दो कि आठ सौ रुपये की चीनी थी, उसने आठ सौ रुपये की चीनी में कितना लाभ कमाया दोस्तों? हज़ार रुपया लाभ कमाया, मतलब हज़ार रुपये में आठ सौ रुपये की चीनी हज़ार रुपये में बेची। बस उल्टा कर दो, कभी भी पैसे कौन सा उल्टा कर। तो सामने दिख रहा है उसे दो सौ रुपये का क्या हो रहा है दोस्तों? लाभ हो रहा है। ये लाभ किसमें पूछ रहा है? प्रतिशत में। तो जब भी किसी की प्रतिशत निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है? ऊपर लाभ कौन डिसाइड करता है? कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कहाँ गया? नीचे, और गुणा कितना आ गया? सौ। दो जीरो से दो जीरो काटी, दो से काटा कितना आया दोस्तों? दस, दो से काटा कितना है? चार, चार से काटा कितना आया दोस्तों? पच्चीस। तो उसे जो लाभ हुआ वो कितना हुआ दोस्तों? पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ। तो option C is the right answer. समझ आया कि नहीं? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a material is purchase for rupees six hundred, मतलब एक मटेरियल मैंने खरीदा छह सौ रुपये में खरीदा। इफ वन फोर्थ, उसका one fourth material sold at a loss of twenty percent, उसका एक बटा चार मैंने बीस परसेंट लॉस पर बेच दिया, नुकसान हो गया। एंड द रिमेनिंग एट, जो जितना बचा उस पर मैंने दस परसेंट का क्या कमाया दोस्तों? लाभ कमाया। आउट ऑल ओवर देखा जाए मुझे लाभ हुआ कि हानि, बड़ा ही आसान सवाल है। देखो दे, देखते हैं, देखो छह सौ रुपये की कोई चीज़ मैंने खरीदी, क्लियर हो गया, उसका एक बटा चार, क्या बोला? उसका एक बटा चार, तो इसका एक बटा चार निकालूंगा तो चार से काटा कितना आया दोस्तों? डेढ़ सौ, क्लियर हो गया। और बाकी कितना बचा दोस्तों? साढ़े चार सौ, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर कितना बचा? डेढ़ सौ, एक बटा चार निकाल लिया और बाकी कितना बचा? साढ़े चार सौ। अब ये जो आगे कॉस्ट प्राइस आ गया ना, देखा जाए तो कॉस्ट प्राइस आ गया, मतलब क्या आ गया? क्रय मूल्य आ गया। अब स्टार्टिंग वाले को बेच दिया, कितने का बेच दिया दोस्तों? हानि पर बेचा। कितने की हानि पे बेचा दोस्तों? बीस परसेंट हानि पर बेचा। तो बेचना क्या होता है दोस्तों? सेलिंग प्राइस, मतलब क्या होता है? बिक्री। तो नेचुरल हानि हुई बीस परसेंट और बाकी बचा हुआ लाभ पर बेचा। कितने का लाभ पे बेचा दोस्तों? दस परसेंट लाभ पर बेचा। अब नेचुरल है इसकी जो हानि निकालनी वो कैसा होगा दोस्तों? ये कितना होगा दोस्तों? सौ परसेंट होगा, एग्री करते हो। और ये हानि हुई तो ये कितने का बेचा होगा? अस्सी परसेंट का। तो अस्सी परसेंट की वैल्यू निकालनी, तो सौ परसेंट की वैल्यू पता है? हाँ पता है, तो बस इसको साइड से निकाल लो कि भाई मेरा सौ परसेंट एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों? डेढ़ सौ। तो हमेशा एक परसेंट की वैल्यू निकालो, मेरा एक परसेंट एग्जामर का कितना आ गया? डेढ़ सौ बटा कितना आ गया? सौ। जीरो से जीरो, पाँच से काटा कितना? तीन, दो, तो तीन बटा दो और अस्सी से क्या हो गया? मल्टीप्लाई, दो से काटा कितना? चालीस। अब डायरेक्ट भी ऐसे जल्दी जल्दी कर सकते हैं दोस्तों, एक सौ बीस।
मतलब उस वस्तु को कितने का बेचा मैंने, एक सौ बीस रुपये में बेचा। तो ये सामने दिख रहा है कि सौ परसेंट का वो लाभ, मतलब लाभ कौन डिसाइड करता है, कॉस्ट सौ परसेंट की भी चीज़ होगी, दस परसेंट का लाभ कमाया तो एक सौ दस की बेची होगी, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी, सामने दिख रहा है साढ़े चार सौ, तो आप साइड में लिख दो साढ़े चार सौ, सौ कहाँ आ गया दोस्तों, नीचे कंपेरिजन हुआ जीरो जीरो, कितना आ गया दोस्तों नौ बटा दो, एक सौ दस निकालना, एक सौ दस से दो से काटा कितना आया दोस्तों पचपन, पैंतालीस चार पंद्रह फोर नाइन फाइव, तो मतलब उसे कितने के बेचा, फोर नाइन फाइव में बेचा। सामने लगा पता कि नहीं लगा पता, नेचुरल है। ये चीज़ कितने की पड़ी है, छः सौ रुपये की। तो ऑल ओवर देखा जाए इसमें कितना मुझे हुआ लाभ हुआ कि हानि हुई पता लग जाएगा। पाँच ए प्लस की प्लस के कितना ग्यारह एक पाँच एक छः, तो मतलब क्या छः सौ रुपये की चीज़ थी, मैंने ऐसे हाफ हाफ में बांटा, मतलब मुझे कितना अभी तक मैंने उस चीज़ को कितने के बेचा, छः सौ पंद्रह में बेचा। तो सामने दिख रहा मुझे पंद्रह रुपये का क्या हो रहा है दोस्तों, लाभ हो रहा है। ये लाभ किस में पूछ रहा है, प्रतिशत में पूछ रहा है। तो जब भी किसी की प्रतिशत निकाली जाती है उसे कहाँ लिखा जाता है, ऊपर लाभ कौन डिसाइड करता है, कोस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कहाँ आ गया नीचे, और गुणा कितना आ गया सौ आ गया। जीरो से जीरो काटा, थ्री से काटा फाइव, थ्री से काटा कितना दो, और पाँच का आधा कितना होता है ढाई होता है। तो मुझे जो लाभ हुआ वो ढाई परसेंट हुआ, टू पॉइंट फाइव परसेंट हुआ। परंतु यहाँ पर ढाई ऐसे लिखा नहीं, इसको ऐसे लिखा two one by two percent का क्या हुआ दोस्तों, लाभ हुआ। समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। तो अभी देखते हैं आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, लास्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि सुशी, Sunil purchase two books at rupees three hundred each, मतलब उसने दोनों बुकें तीन सौ रुपये में खरीदी। तो मैं लिख देता हूँ भाई कितने की खरीदी, तीन सौ रुपये ईच में खरीदी। क्लियर हो गया। आगे क्वेश्चन बोल रहा है ईच दोनों खरीदी, ठीक है। उसमें एक पहली वाली बुक दस परसेंट गेन पर बेची, पहली वाली जो पुस्तक है वो दस परसेंट गेन पे बेची और दूसरी वाली वो दस परसेंट लॉस पे बेची। पहली वाली है मतलब सौ परसेंट की थी पहली वाली, तो गेन पर बेची तो एक सौ दस की बेची होगी, एग्री करते हो कि नहीं करते हो? और दूसरी वाली है वो भी सौ परसेंट होगी, वो कितने की बेची होगी, नब्बे परसेंट की बेची होगी। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? हमसे पूछ रहा है कि what is the total loss और गेन इन परसेंटेज, टोटल लॉस और गेन पूछ रहा है। तो सामने दिख रहा है कि आप ना ये थोड़ा ना ऐसे लंबा भी चल, ऐसे मैंने ऐसे ही बताया आपको, तो आप शॉर्ट करना हो ना तो आप रेशियो बना लिए करो, रेशियो से क्या होता है क्लियरिटी मिल जाती है। देखो ये काटोगे आप तो पहले वाली पुस्तक दस की थी, कितने की बेची, ग्यारह की, और ये जीरो से दूसरी वाली घड़ी कितने, मतलब दूसरी वाली जो बुक थी दस रुपये की थी, कितने की बेची, नौ की, तो दस दस कितना होता है बीस, तो मतलब जो टोटल पुस्तक है वो कितने की पड़ी होगी, बीस की, तो कितने के बेचा होगा दोस्तों, उन्नीस की, सॉरी दस दस कितना होता तो ग्यारह और नौ कितना होता तो बीस ही होता है। तो मैंने बीस रुपए की पुस्तकें ली और कितने की बेच दी, बीस रुपए में बेच दी। अब देखो मुझे यहाँ पर कंपैरिजन करने की जरूरत भी नहीं पड़ी, क्यों नहीं पड़ी, देखो यहाँ पर मेरा कॉस्ट प्राइस दस है, यहाँ पर कोई कॉस्ट प्राइस कितना आ रहा है दस आ रहा है, दोनों यहाँ पे मेरा जो कॉस्ट प्राइस आ रहा है, दोनों का जो कॉस्ट प्राइस आ रहा है वो क्या है दोस्तों सेम ही, ईच दोनों सेम है। तो, तो मैं कंपेरिजन करूंगा तो भी घूम फिर के आंसर क्या है, बीस की वैल्यू अगर मेरी छः सौ आती है, क्योंकि दोनों की है ना, तो अगर छः सौ ही आएगा, दोनों की पुस्तकों का दाम कितना अच्छा, अगर बीस की वैल्यू की छः सौ तो यहाँ भी बीस की वैल्यू कितनी होगी, छः सौ ही होगी, तो कंपैरिजन करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो मतलब ना मुझे लाभ हो रहा है ना तो हानि हो रही, तो मेरा क्या आ गया option C is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? अगर यहाँ पर ऐसा लिखा होता दोस्तों, अगर यहाँ पर ऐसे लिखा होता कि उन पुस्तकों को मैंने बेचा तीन सौ रुपये ईच, दोनों पुस्तकों को मैंने तीन सौ रुपये में बेचा, तो ऐसे दिया होता कि पहली वाली पुस्तक मैंने लाभ पर बेची, दूसरी वाली पुस्तक मैंने हानि पर बेची, है ना, क्लियर। परंतु अब इनका कॉस्ट प्राइस सेम नहीं है, अब वो बोल रहा होता कि इनका जो विक्रय मूल्य वो सेम है, तो कैसे करते, तो इनका विक्रय मूल्य सेम करना पड़ना है आपने, है ना, इन दोनों का विक्रय मूल्य सेम करना पड़ना। तो याद रखना रेशियो में अगर आप मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, रेशियो क्या रहती है सेम। तो इसको मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि सेम हो जाए, इसको मैं नाइन से मल्टीप्लाई करता हूँ, इसको मैं किससे कर दूं, इलेवन से। तो बस आपने ये सेम करना है तो कितना हो जाना है दोस्तों नब्बे, ये कितना निन्यानवे, ये कितना हो जाना है दोस्तों एक सौ दस, तो ये कितना हो जाना है निन्यानवे। समझ आया कि नहीं आया? तो मतलब इनको दोनों को प्लस करता, मतलब दो सौ, देखो दोनों पर दो सौ रुपये की अगर मैंने वो पुस्तकें ली होती, दोनों को प्लस करता तो ऑल ओवर मुझे दो रुपये की क्या होती दोस्तों हानि होती। किससे होती, दो सौ से, दो सौ का लिखता तो मैं लिख देता एक परसेंट की क्या होती दोस्तों हानि होती। समझ आया कि नहीं आया? तो ये क्वेश्चन समझना, ये पेपर में बड़ा पूछा जाता दोस्तों, क्या कि दोनों का क्रय मूल्य सेम है तो आपने सेम रखना है, दोनों का क्रय। अगर विक्रय मूल्य बोला होता तो आपने विक्रय मूल्य सेम करना है और आपका आंसर आ जाएगा। समझ आया कि नहीं आया? तो मुझे आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।